जैसा खाओ अन्न वैसा बने मन। आचार्य श्री राम शर्मा का ये जो संदेश है, ये संदेश जहाँ पर व्यवहार में परिलक्षित होता है, ये वो जगह है Mata Bhagavati Bhojnalay Shantikunj Haridwar का, जहाँ सात्विकता भोजन की थाली में परोसी जाती है। सात्विक भोजन क्या होता है? वो भोजन सतोगुण जो आपके भीतर के होते हैं उनको विकसित करता है। वो भोजन जो आपके विचारों में सात्विकता बन के बरसता है, वो भोजन यहाँ पर परोसा जाता है। दोपहर में कुछ समय का अंतराल होता है और लगातार ये Mata Bhagavati Bhojnalay चला करता है। ना जात का भेद, ना धर्म का भेद, ना भाषा का भेद, ना प्रांत का भेद, सभी एक पंक्ति में बैठ करके यहाँ पर भोजन करते हैं। छोटे बड़े, अमीर गरीब, यहाँ सब एक जैसे हैं और सबको वही सात्विक भोजन परोसा जाता है और हजारों लोग यहाँ पर भोजन करते हैं। जब आपदाएं आती हैं, जब दुनिया इस बात की ओर देख रही होती है कि कोई आगे बढ़ करके हाथ बढ़ाए, कोई आगे बढ़ करके मदद करे, तो इस भोजनालय के द्वार खुल जाते हैं। यहाँ से उन आपदाओं में जो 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 उनके पीड़ित होते हैं, जो आश्रित होते हैं, जो विपन्न होते हैं, उनको यहाँ से प्रसाद मिलता है। ये जो भोजन है, चूँकि इस भोजन के पीछे आचार्य श्री के विचारों का आशीर्वाद है, जो एक ईमानदारी की, जो नैतिकता की कमाई होती है, जो अर्जन होता है, उसकी इसके अंदर उसका अवलंबन है, उसकी नींव है। इसीलिए ये भोजन आपके विचारों को पोषित करता है, आपके विचारों को पल्लवित करता है और आपको इतना ऊर्जावान बनाता है कि आप जीवन में सदैव आगे की ओर बढ़ें, आप जीवन का सार्थक उपयोग कर सकें। आचार्य श्री के विचारों का प्रसाद जहां भोजन के तौर पर मिलता है, ये है वो Mata Bhagavati Bhojnalay. और इन विचारों से एक पूरी की पूरी पीढ़ी है वो पल्लवित और पुष्पित होकर के देश के लिए, समाज के लिए, राष्ट्र के लिए, मानवता के लिए अपना योगदान करती आ रही है और ये सिलसिला लगातार जारी है। आचार्य श्री राम शर्मा के विचारों का प्रसाद ग्रहण करने के लिए, उन विचारों को जानने के लिए, समझने के लिए, अपने जीवन में अपनाने के लिए और shantikunj की गतिविधियों के बारे में लगातार जानकारी प्राप्त करने के लिए आप shantikunj के YouTube channel को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि आचार्य श्री के विचार आपके मोबाइल के ज़रिए भी आप तक हमेशा उपलब्ध रहें और आप उन विचारों को इस, अपने परिवार में, समाज में और पूरे राष्ट्र में फैलाते रहें।
हमारे YouTube channel Shantikunj video Gayatri Pariwar को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि Gayatri Pariwar की विभिन्न गतिविधियों की जानकारी आपको मिलती रहे।
अब आप Shantikunj video YouTube channel देखें कभी भी कहीं भी। डाउनलोड करें Shantikunj video mobile app, उपलब्ध है गूगल प्ले स्टोर एवं एप्पल स्टोर पर भी।